Hey guys what's up, कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में जिसमें हम लोग बात करेंगे buyback of shares के बारे में। तो आप लोगों ने अक्सर ये वाला टर्म सुना होगा बाय बैक, लेकिन इस बाय बैक का मतलब क्या है और इसको आप कैसे स्टॉक मार्केट्स में पैसा कमाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, श्योर शॉर्ट स्ट्रैटेजी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं इस वीडियो में। तो इस वीडियो को एंड तक देखना और फटाफट से देखने से पहले अगर आपने इसको लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा दो जिससे कोई भी आपकी अपकमिंग वीडियो मिस ना हो, राइट। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सबसे पहले बायबैक होता क्या है, हम बाय हम बात करेंगे कि कंपनीज बायबैक कैसे कैसे करती हैं, फिर हम बात करेंगे इसके फाइनेंशियल इंप्लीकेशंस क्या होते हैं, फिर हम लोग बात करेंगे फाइनली कि इस बायबैक से अर्न करने की स्ट्रैटेजीज क्या-क्या होती हैं, और फिर मैं आपको एक बायबैक के बारे में बताऊंगा जो कि अभी होने वाला है, and that is of Bajaj Auto Limited. Let's get started. सबसे पहली बात, बायबैक होता क्या है? तो बायबैक में बेसिकली कोई भी कंपनी करती क्या है, अपने शेयर्स को मार्केट से परचेस कर लेती है, right. So I have made a lot of videos on different different ratios. मैंने ईपीएस पे वीडियो बनाई है, मैंने पीई रेशियो पर वीडियो बनाई है, मैंने पेग रेशियो पर वीडियो बनाई है, और वहां पर मैंने रिटर्न ऑफ इक्विटी पर भी वीडियो बनाई है, और वहां पर मैंने आप लोगों को बताया है कि कैसे कंपनी जो है वो बायबैक करके कुछ कुछ रेशियोज को मैनिपुलेट कर सकती है, राइट। तो बायबैक का मतलब क्या है कि जब भी कोई कंपनी अपने ही शेयर्स मार्केट से खुद परचेज कर लेती है तो फिर उसको बायबैक बोलते हैं, राइट। अब इसका ये कोई भी कंपनी ऐसा क्यों करेगी? कोई कंपनी ऐसा इसलिए करती है क्योंकि उसको अपनी अपने ऊपर इतना कॉन्फिडेंस रहता है कि यार हमारे पास शेयर होल्डिंग ज्यादा से ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा रीजन ये होता है कि कंपनी के पास बहुत सारा कैश होता है और उसके पास कोई भी ऐसा पोटेंशियल फ्यूचर प्रोजेक्ट नहीं है जिसमें उस कैश को वो लगा सकती है। तीसरी बात, इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस बूस्टअप होता है, ठीक है। इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस बूस्टअप होता है कि यार अगर ये कंपनी अपने ही शेयर्स वापस खरीद रही है तो क्यों खरीद रही है, कंपनी अपने शेयर्स की होल्डिंग क्यों बढ़ा रही है, तो इसका मतलब कंपनी को अपने ऊपर फेथ है, तभी तो कंपनी अपने शेयर्स वापस खरीद रही है, राइट। तो इससे इन्वेस्टर्स को फायदा हो जाता है, ठीक है। इससे इन्वेस्टर्स को फायदा हो जाता है क्योंकि बायबैक की अनाउंसमेंट जब आती है तो उसके बाद यूजुअली शेयर प्राइस बढ़ना शुरू कर देता है, राइट। अभी मैं आप लोगों को और दिखाऊंगा। दो तरीके से कंपनीज अपने शेयर्स वापस परचेस कर सकती है। एक तो होता है टेंडर ऑफर buybacks और दूसरा होता है ओपन मार्केट परचेजेस, ठीक है। टेंडर ऑफर buybacks में क्या होता है, मैं सिंपल एक एग्जांपल से समझाता हूं। जैसे अभी Bajaj Auto Ltd का बायबैक आने वाला है, ठीक है। तो अब ये एक टेंडर ऑफर buyback है। इसका मतलब क्या हुआ कि मुझे एक फॉर्म फिल करके कंपनी को देना होगा, मुझे एक फॉर्म फिल करके कंपनी को देना होगा और मुझे यह बताना होगा कि हाँ मेरे पास Bajaj Auto Ltd के सपोज 10 शेयर्स हैं और मैं चाहता हूं कि आप मेरे दसों के दसों शेयर्स वापस खरीद लें। मतलब I will be offering my shares to the company for its purchasing my shares back, right. तो ये होता है टेंडर ऑफर buyback, जहां पर कंपनी कहती है कि अगर आप हमें अपने शेयर्स बेचना चाहते हो वापस तो फिर आप बेच दो, ये फॉर्म फिल कर दो और आप बता दो कि आप कितने शेयर्स हमें बेचना चाहते हो, हम उन शेयर्स को परचेस कर लेंगे।
और दूसरा होता है open market purchases. Open market purchases में कंपनी अपने मार्केट से ही अपने शेयर्स को बाय बैक करती रहती है over a certain period of time, right. Tender offer buyback में होता क्या है, थोड़ा सा और इसको समझते हैं। तो टेंडर ऑफर बायबैक में कंपनी क्या कहती है, कंपनी कहती है कि हम इस प्राइस पर आपके शेयर्स वापस खरीदने के लिए तैयार हैं। ठीक है, कोई भी बंदा अपने शेयर्स को कंपनी को क्यों बेचना चाहेगा, क्योंकि कंपनी यूजुअली उसे मार्केट प्राइस से हायर वैल्यू पर ऑफर करती है। कंपनी कहती है कि अच्छा, अगर मार्केट में प्राइस सौ रुपए का चल रहा है, हम तुमसे तुम्हारे शेयर्स वापस खरीद लेंगे लेट्स से डेढ़ सौ रुपए में या एक सौ साठ रुपए में, तो इमीडिएटली फिफ्टी परसेंट का गेन हो गया या सिक्सटी परसेंट का गेन हो जाता है शेयर होल्डर्स को अगर उसके शेयर्स कंपनी वापस खरीद लेती है तो। And this is the reason why people apply for buyback कि हाँ यार मेरे शेयर्स वापस खरीद लो। ठीक है, फाइनेंशियल इंप्लीकेशंस क्या होते हैं? सबसे पहली बात, इसका ईपीएस बढ़ता है। किसी भी कंपनी का ईपीएस बढ़ता है। I have made a separate video dedicated on EPS, I will give the link for that video in the description of this video, do watch that. वहां की वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि जब कंपनी अपने शेयर्स को बाय बैक कर लेती है तो total number of outstanding shares कम हो जाते हैं, और अगर total number of outstanding shares कम हो जाते हैं, प्रॉफिट तो उतना ही रहता है, तो प्रॉफिट पर शेयर बढ़ जाता है, राइट। इससे क्या होता है, इससे शेयर प्राइस भी आपका बढ़ता है। जब भी आप देखना किसी भी कंपनी का, का जब बायबैक का अनाउंसमेंट आएगा ना, तो शेयर प्राइस जरूर बढ़ता है, राइट। और तीसरी चीज होती है वैल्यू अप्रिसिएशन। वैल्यू अप्रिसिएशन कैसे होता है? मान लो अभी किसी कंपनी का बायबैक का ऑफर आया, मैंने अपने शेयर्स को बायबैक करने के लिए नहीं ऑफर किया, मैंने कहा मेरे को नहीं चाहिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल टीसीएस एक ऐसी कंपनी है जो बार-बार बायबैक के ऑफर्स लाती ही रहती है, ठीक है। मेरे पास टीसीएस के शेयर्स हैं, लेकिन मैं टीसीएस के शेयर्स को कभी भी बायबैक करने के लिए ऑफर ही नहीं करता हूं। मैं कभी कहता ही नहीं हूं कि हाँ हाँ आप मेरे शेयर्स वापस खरीद लो। क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि मैं अगर टीसीएस के शेयर्स वापस कर दूंगा तो मुझे एक टाइम पे तो पैसा मिल जाएगा, लेकिन अगर मैं टीसीएस के शेयर्स होल्ड करके रखूंगा तो लॉन्ग टर्म में मुझे और ज्यादा बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये वाली जो स्ट्रैटेजी है इन्वेस्टर टू इन्वेस्टर डिपेंड करती है, राइट। कई सारे लोगों को ऐसा भी लगता होगा कि नहीं यार मेरे को तो शॉर्ट टर्म में इमीडिएट गेन चाहिए, मेरे को लॉन्ग टर्म वाला झगड़ा झंझट नहीं चाहिए। कई लोगों को ऐसा भी लगता है, जैसे मैं हूं, तो मेरे को ऐसा भी लगता है कि हाँ ठीक है शॉर्ट टर्म में मुझे ये गेन मिल जाएगा, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया अगर कंपनी अपने शेयर्स को वापस खरीद रही है, इसका मतलब कंपनी को अपने ऊपर फेथ है ना। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि कंपनी का शेयर प्राइस और ऊपर जा सकता है। तो अगर मुझे कंपनी पर भरोसा है, मैंने कंपनी के फंडामेंटल्स प्रॉपर्ली एनालाइज किए हुए हैं, तो फिर मैं क्या करूंगा, मैं उन शेयर्स को होल्ड करके रखूंगा कि ठीक है तुम बाय बैक वगैरह करते रहो, शेयर का प्राइस बढ़ता रहेगा, जैसे ही शेयर का प्राइस बढ़ेगा मेरी वैल्यू में ऑटोमेटिकली अप्रिसिएशन होता रहेगा, ठीक है। अब तीन स्ट्रैटेजीज होती हैं बायबैक से शेयर्स को बायबैक से अर्न करने की। सबसे पहली बात होती है प्री अनाउंसमेंट परचेजेस। अब मैं आपको बताऊं, कई सारे लोग जो स्टॉक मार्केट्स में एकदम घुसे रहते हैं, वो उनको एक एक चीज पता होती है, उनको ना पता चल जाता है कि कंपनी बायबैक अनाउंस करने वाली है, कंपनी बायबैक अनाउंस करने वाली है। तो वो लोग क्या करते हैं, अनाउंसमेंट से पहले ही शेयर्स को परचेस कर लेते हैं। मतलब if you are very much into stock markets, if you are reading the news properly, if you are if you are analysing everything very very carefully, then you will get to know कि अच्छा अभी बायबैक की अनाउंसमेंट आने वाली है। अनाउंसमेंट आने से जस्ट पहले शेयर्स उठा लो, अनाउंसमेंट आने से जस्ट पहले शेयर्स उठाओ, जिससे अनाउंसमेंट के बाद तो शेयर का प्राइस बढ़ेगा ही बढ़ेगा। अपना हिसाब से सेट कर लो कि सपोज मैंने सौ रुपए पर शेयर उठाया, मेरे को इससे तीस परसेंट प्रॉफिट चाहिए। अनाउंसमेंट के बाद जैसे ही तीस परसेंट बढ़ा, आप शेयर्स को बेच दो। तो ये हो गया प्री अनाउंसमेंट परचेजेस। दूसरा हो गया टेंडरिंग शेयर्स। अभी फॉर एग्जांपल मैं आपको अभी वैसे तो और डिटेल में हम लोग बजाज ऑटो के बारे में बात करेंगे क्योंकि उसका बायबैक आने वाला है। तो बजाज ऑटो ने एट्थ ऑफ जनवरी को अपना बायबैक अनाउंस किया था और कहा था कि हम एक शेयर के बदले दस हजार रुपए देंगे। ठीक है, एट्थ जनवरी को ऑफर किया था और कहा था हम एक शेयर के बदले दस हजार रुपए देंगे, राइट। उस समय जो शेयर का मार्केट प्राइस था वो कुछ सेवन थाउजेंड रुपीज के आसपास चल रहा था, राइट। अभी भी सेवन थाउजेंड के आसपास ही चल रहा है, लेकिन उस समय के से लेकर अब तक में पिछले एक महीने में ये काफी इंप्रूव हो चुका है, छह परसेंट से ऑलमोस्ट बढ़ चुका है, राइट। तो क्या होता है कि अगर मैं अपने शेयर्स को दे देता हूं कंपनी को, तो मुझे इमीडिएटली एक शॉर्ट टर्म गेन हो जाता है। तीसरी चीज होती है आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी। आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी में क्या होता है कि आप बायबैक और मार्केट प्राइस के बीच में डिफरेंस ढूंढते हो और जहां पर सस्ता मिल रहा है वहां पर खरीदते हो और जहां महंगा बिक रहा है वहां पर आप बेच देते हो, राइट। <clears throat> आइए बात करते हैं Bajaj Auto Limited buyback के बारे में। तो बजाज ऑटो लिमिटेड का चार हजार करोड़ रुपए का टारगेट है, मतलब ये शेयर्स को परचेज करेंगे और चार हजार करोड़ रुपए इन्वेस्टर्स को देंगे और ये ऐसे दस हजार रुपए में एक शेयर का प्राइस देने वाले हैं। ठीक है, तो what they are basically doing is they are they are offering forty lakh shares of buying back. मतलब ये कह रहे हैं हम चालीस लाख शेयर्स अपने वापस खरीदेंगे और हर शेयर के बदले हम लोग दस हजार रुपए देंगे, तो हम चार हजार करोड़ रुपए देने वाले हैं। लेकिन अब आती है मजेदार बात, और वो मजेदार बात यह है कि क्या हर इंसान को, हर इंसान जो भी बायबैक के लिए ऑफर करेगा, हर इंसान के शेयर्स बिक जाएंगे क्या? कंपनी हर इंसान के शेयर्स परचेज कर लेगी क्या? तो द आंसर इज नो. ठीक है, क्योंकि जितने भी लोगों के पास शेयर्स हैं, एवरीबडी, मतलब most of the people would want ना कि यार मैं शॉर्ट टर्म प्रॉफिट इसमें से कमा लूं, लेकिन कंपनी की लिमिट क्या है? कंपनी चालीस लाख शेयर्स ही परचेज कर सकती है। ठीक है, कंपनी ने सेट करके रखा हुआ है कि हम चालीस लाख शेयर्स अपने बाय बैक करेंगे, राइट। अगर मान लो पचास लाख शेयर्स का ऑफर आ गया, अगर मान लो पचास लाख शेयर्स का ऑफर आ गया, तो फिर क्या होगा? कंपनी तो चालीस लाख ही शेयर्स बाय बैक कर सकती है, तो फिर कंपनी चालीस लाख शेयर्स ही बाय बैक करेगी। इवन दो पचास लाख का ऑफर आया है, पर कंपनी बाय बैक कितना करेगी? कंपनी चालीस लाख ही बाय बैक करेगी। मतलब क्या हुआ? Four divided by five, eighty percent buyback होगा।
मतलब क्या हुआ, 80% बायबैक होगा। इसको बोलते हैं एक्सेप्टेंस रेशियो। ठीक है, अगर ओवर सब्सक्रिप्शन आ जाता है, अगर ओवर ऑफर आ जाता है कि ठीक है कंपनी ने 40 लाख बोला और सारे शेयर होल्डर्स ने 50 लाख शेयर्स को बेचने का ऑफर कर दिया, तो कंपनी के पास ओवर सब्सक्रिप्शन हो गया। तो अब कंपनी क्या करेगी, प्रो राटा बेसिस पर बायबैक करेगी। इसको बोलते हैं एक्सेप्टेंस रेट। एक्सेप्टेंस रेट हो गया 80%। अब अगर मान लो मेरे पास 100 शेयर्स थे और मैंने 100 शेयर्स को ऑफर किया, तो मेरे कितने शेयर्स बायबैक होंगे, मेरे 80 शेयर्स बायबैक होंगे। ठीक है, आई होप ये वाली बात आपको समझ में आ चुकी होगी। मैं एक आपको Website दिखा रहा हूं, चित्तौड़गढ़ डॉट कॉम। ठीक है, अब आप चित्तौड़गढ़ डॉट कॉम पर अगर आप आओगे ना तो ये बड़ी सही Website है, यहां से काफी सारी चीजें पता चल जाती हैं। स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहां पर बायबैक दिख जाएगा, टेंडर ऑफर वाला भी, और बायबैक दिख जाएगा ओपन मार्केट वाला भी। यहां बजाज ऑटो दिख रहा है, इसकी रिकॉर्ड डेट कुछ भी फिक्स नहीं है। अच्छा, what do you mean by record date? Record date का मतलब होता है कि इस तारीख से पहले पहले, मतलब as on this date, suppose अभी तो बजाज ऑटो की रिकॉर्ड डेट कोई आई नहीं है, लेकिन रिकॉर्ड डेट का मतलब होता है कि उस दिन जितने भी शेयर्स होंगे उन शेयर होल्डर्स का बायबैक वाला ऑफर कंसिडर किया जाएगा। उस तारीख के बाद आप बायबैक के लिए ऑफर नहीं कर सकते। ठीक है, आप बजाज ऑटो पर आओगे तो आपको बहुत सारी डिटेल्स यहां पर दिख जाएंगी, कंपनी के बारे में डिटेल्स दिख जाएंगी, आपको कैलकुलेटर दिख जाएगा। कैलकुलेटर में क्या होगा कि आप सपोज यहां पर अपने एक्सेप्टेंस रेट के बेसिस पर, एक्सेप्टेंस रेशियो जो मैंने आपको बताया कि अगर इतना एक्सेप्टेंस रेशियो हुआ तो कैसे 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 क्या क्या होगा, वो आप लोग यहां पर देख सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन कि आप कितने शेयर्स देने जा रहे हो। ठीक है, तो इस तरह से आप यहां पर इसको एक्सप्लोर कर सकते हो and you can read all about it on this website Chittorgarh dot com, right. Well, this was the video on uh, uh, this thing, buyback of shares. I hope आप लोगों को ये वाली video हेल्पफुल जरूर लगी होगी और आप लोगों ने कुछ ना कुछ जरूर सीखा होगा। For my stock market blogs, you can visit my website www.kumarnishant.com. Instagram का चैनल है FinTax by Nishant और YouTube पे ये वाला चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दो जिससे कोई भी नोटिफिकेशन आपका मिस ना हो। If you want me, if you have any questions on this, ठीक है, तो आप कमेंट सेक्शन में भर भर के पूछो। सीरियसली बता रहा हूं, अगर आपके कोई भी सवाल है ना बायबैक से रिलेटेड, आप कमेंट सेक्शन में भर के पूछो। और अगर किसी और टॉपिक पे आप इस तरह से चाहते हो कि मैं वीडियोस बनाऊं तो आप लोग कमेंट सेक्शन में उसको बताइए और आपके सामने video आ जाएगी। Thank you, take care, bye bye.